नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ पिज़्ज़ा मठरी की रेसिपी। हम सभी ने कई तरह की मठरी खाई और घर पर बनाते भी रहते हैं, पर ये जो आज पिज़्ज़ा मठरी है काफ़ी इसका अलग स्वाद है। घर में बच्चों से लेकर बड़ों तक को ये रेसिपी पसंद आएगी। और ये मठरी की खास बात यह है कि आप इसे बनाकर 15 से 20 दिन तक इसे आराम से खा सकते हैं। इसे चाय के साथ खाइए या ऐसे ही खाइए, बहुत ही मज़ेदार लगती है। और ख़ास करके ये पिज़्ज़ा मठरी बच्चों को बहुत ही पसंद आएगी क्योंकि इसमें पिज़्ज़ा का फ्लेवर दिया गया है। तो बिल्कुल भी देर नहीं करते हैं, ये पिज़्ज़ा मठरी बनाना हम शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमें क्या-क्या सामग्री चाहिए चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने घी लिया है, ओरेगैनो, मैदा, Tomato sauce, काली मिर्ची पाउडर, नमक, चिली फ्लेक्स और ये मैंने ले लिया है बटर। उसके बाद मैंने यहाँ पर लिया है सबसे पहले ये दूध, इसी के साथ मैंने मैदा ले लिया है और ये चीज़ क्यूब्स ले लिए हैं। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले गैस के ऊपर एक कढ़ाई रखेंगे और इसमें डालेंगे 1 चम्मच बटर और इसे हम अच्छे से पिघला लेंगे। इसके बाद इसके अंदर मैं डालूंगी मैदा आधी चम्मच और इसे हम 1 मिनट तक इस तरह से चलाते हुए पका लेंगे। तो यहाँ पर आपको इसे धीमी आंच पर ही पकाना है, तेज़ आंच बिल्कुल भी नहीं कीजिएगा। क्वांटिटी कम है तो जल भी सकता है, इस बात का आप ध्यान रखें। 1 मिनट के बाद इसके अंदर मैं डालूंगी दूध। तो यहाँ पर मैं 1 कप दूध इसके अंदर डाल रही हूँ, आप कोई सा भी डाल सकते हैं, कच्चा उबला हुआ। तो यहाँ पर ये दूध डालने के बाद एक बार इसे हम गर्म कर लेंगे तेज़ आंच पर ही। जैसे ये दूध हमारा गर्म हो जाता है तो देख ही सकते हैं यहाँ पर दूध जो है वो गर्म हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, आंच को धीमी कर लेंगे और इसमें हम डालेंगे 1 बड़ा चम्मच ओरेगैनो, इसी के साथ 1 बड़ा चम्मच चिली फ्लेक्स और फिर मैं यहाँ पर डाल रही हूँ आधी चम्मच काली मिर्ची पाउडर और इसके बाद इसमें मैं डाल रही हूँ नमक आधी छोटी चम्मच, क्योंकि चीज़ हम डालने वाले उसमें भी नमक होता है और मैंने बटर जो लिया है वो सॉल्टेड लिया है। तो अपने स्वाद के अनुसार कम ज़्यादा आप कर भी सकते हैं, पर आप ध्यान रखिएगा जब भी आप नमक डालें। अब अच्छे से इसे मिला लेंगे इस तरह से। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे एक बार अच्छे से मिला लिया है। अब जो यहाँ पर मैंने चीज़ क्यूब लिए तो ये मैंने 3 लिए हैं। तो यहाँ पर जो अमूल के जो चीज़ क्यूब आते हैं वैसे मैंने 3 ले लिए हैं और इसे हम खोल लेंगे। तो देखिए इस तरह से ये चीज़ क्यूब आते हैं। अब इसे हम ग्रेट करके डालेंगे, यानी कद्दूकस करके डालेंगे। तो देखिए इस तरह से मैंने डाल दिया है और इसी तरह से ये जो 2 हैं इसे भी हम खोल कर अच्छे से कद्दूकस करके डाल देंगे। तो यहाँ पर मैंने तीनों चीज़ क्यूब डाल दिए हैं। अब इस तरह से मिलाते जाएंगे और इसे करीब 2 मिनट तक पकाएंगे।
तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो मिनट हो चुका है और चीज़ जो है अच्छे से मेल्ट हो चुका है इसके अंदर। तो ये हमारा तैयार है। अब हम गैस को बंद कर लेंगे और बंद करने के बाद इसके अंदर मैं डालूँगी Tomato sauce दो चम्मच। तो ये मैंने डाल दिया है। अब अच्छे से मिलाएँगे। गैस बंद करने के बाद ही आपको इसके अंदर Tomato sauce डालनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं अच्छे से मैंने इसे मिला लिया है और अभी ये काफ़ी गर्म है तो इसे हम ऐसे ही बाहर रख कर ही ठंडा कर लेंगे और इसके बाद ही हम आटा गूंदेंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं इसे मैंने ऐसे ही बाहर रख कर ही ठंडा कर लिया था। बीच बीच में इस तरह से थोड़ा चलाते जाए ताकि जल्दी ठंडा हो जाएगा। तो अब हम आटा गूंदना शुरू करते हैं। तो इसके लिए मैंने यहाँ पर एक बर्तन ले लिया है। इसके अंदर मैं डालूँगी मैदा दो कप। इसी के साथ इसमें मैं डालूँगी, मैंने यहाँ पर दो चम्मच घी लिया है, एक चम्मच डालेंगे और एक चम्मच जितना हम बचा कर रख देंगे। तो यहाँ पर ये दोनों डालने के बाद अच्छे से मिला लेंगे मैदे के अंदर घी को। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे अच्छे से मिला लिया है। अब जो हमने तैयार किया था मिक्सचर अभी-अभी, ये हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे और आटा गूंदेंगे। तो आपको ध्यान रखना है कि जब भी आप ये पिज़्ज़ा मठरी बनाएं तो उसके लिए जो आटा गूंदना है वो बिल्कुल भी नरम नहीं होना चाहिए या बिल्कुल भी सख्त नहीं होना चाहिए। और अगर आपका जो आटा है वो नरम रह जाता है तो आपको बेलते टाइम तकलीफ़ होगी और अगर कड़क रह जाता है तब भी आपको तकलीफ़ होगी। तो आप ये थोड़ा-थोड़ा कर कर ही डालिएगा और एकदम मीडियम आटा आपको तैयार कर लेना है। तो आप देख सकते हैं मैं थोड़ा-थोड़ा करके डालती जा रही हूँ। हमारा पूरा ही इस्तेमाल हो चुका है इसके अंदर और ये कुछ इस तरह से हमारा आटा गूंद कर तैयार हुआ है। और ये जो पिज़्ज़ा मठरी है खाने में बहुत ही मज़ेदार लगती है, ख़ास करके चाय के साथ बहुत ही मज़ेदार लगती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने आटे को अच्छे से तैयार कर लिया है। ना ही ज़्यादा नरम है ना ही ज़्यादा कड़क है, मीडियम आटा है। और जो हमने एक चम्मच घी बचा के रख दिया था इस पर लगा लेंगे और आटे को अच्छे से हम चिकना कर लेंगे। यहाँ पर अगर आप चाहें तो ये गेहूं के आटे में से भी बना सकते हैं, या आधा गेहूं का आटा और आधा मैदा ले लीजिए। तो यहाँ पर आटे को मैंने चिकना कर लिया, अब इसमें से अब लोई निकाल लेंगे। तो यहाँ पर मैं इस तरह से मीडियम साइज़ की निकाल रही हूँ, आपको जैसी चाहे आप निकाल सकते हैं, बड़ी छोटी, आपको जैसी साइज़ चाहिए मठरी की। अब यहाँ पर मैंने मैदा ले लिया है सूखा, इसमें से हम ये लोई को लगाएंगे और उसके बाद इसे हम बेलेंगे। तो बेलते टाइम आपको ध्यान रखना है कि इस तरह से उठाते हुए इसे बेले। और आप देख सकते हैं जैसे जैसे हम मैदे की रोटी या किसी को बेलते हैं तो वो सिकुड़ जाती है और हमारी यहाँ पर सिकुड़ नहीं रही है। तो आपको जैसे मैंने आप बताया कि थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे तो आपका आटा जो है अच्छा सा गूंद कर आप तैयार करेंगे और बेलते टाइम आपको तकलीफ़ नहीं होगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ना ही ज़्यादा मोटी है ना ही ज़्यादा पतली है। इस तरह से आपको ये रोटी बेल कर तैयार करनी है। उसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिया फोक चम्मच, यानी कि कांटे वाला चम्मच। इससे हम क्या करेंगे, पूरी रोटी में इस तरह से प्रिक करेंगे, यानी कि छोटे-छोटे इस तरह से होल कर लेंगे।
इससे क्या होगा, हमारी जो ये पिज़्ज़ा मठरी है, जब इसे हम तलेंगे तो ये फूलेगी नहीं और इसे हमें फुलाना नहीं है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं, मैंने पूरी रोटी में इसे कर लिया है। अब इसे हम कट करेंगे तो यहाँ पर मैंने पिज़्ज़ा कटर ले लिया। अगर आपके पास ये नहीं तो आप नाइफ़ से भी इसे कट कर सकते हैं। तो आज हम पिज़्ज़ा मठरी बना रहे हैं तो इसे मैं पिज़्ज़ा के शेप में ही कट करूँगी। तो ये दिखने में भी मज़ेदार लगेगी और जैसा नाम है वैसी ये मठरी भी आपकी लगेगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने इसे पिज़्ज़ा के स्टाइल में कट कर लिया है और देखिए कुछ इस तरह से हमारी ये तैयार हुई है। अब ये इसे एक प्लेट में हम निकाल लेंगे और इसे निकालने के बाद इसे हमें तुरंत तलना नहीं है। इसे 10 मिनट तक आप पंखे के नीचे रख दीजिए और 10 मिनट के बाद इसे आप तलिए। तो देखिए आप ये जो मठरी का शेप है पिज़्ज़ा वाला, इसे आप छोटा भी कर सकते हैं, इसे बड़ा भी कर सकते हैं और हमारी तरह मीडियम भी रख सकते हैं। तो इसे आप 10 मिनट के लिए पंखे के नीचे रख दीजिए। 10 मिनट के बाद हम गैस के ऊपर रख देंगे एक कढ़ाई और इसके अंदर हम डालेंगे तेल। अब हम मठरी को तलेंगे तो उसके लिए मैंने यहाँ पर तेल डाल दिया और इसे हम गर्म कर लेंगे। आपको ध्यान रखना है कि मठरी के लिए जो तेल है वो मीडियम गर्म होना चाहिए। तो यहाँ पर हमारा ये मीडियम गर्म है तो इसके अंदर मैं ये मठरी डाल दूँगी। इसे मैंने 10 मिनट तक पंखे के नीचे रख दिया था। तो अब इस सारी मठरी को एक बार में जितनी डलती है उतनी डालिए और करछी की मदद से इसे पलटते हुए अच्छे से आपको तलना है। तो देखिए इस तरह से मैं इसे पलटती जा रही हूँ और अच्छे से इसे आपको तलना है। आपको ध्यान रखना है कि तेल जो है वो ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, एकदम धुएंदार। उससे आपका क्या होगा, जैसे ही आप मठरी डालेंगे उसका जो कलर है वो एकदम से बदल जाएगा और अंदर से वो कच्ची रह जाएगी। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे इस तरह से पलटती जा रही हूँ और जब भी आप ये मठरी फ्राई करें तो आप उसे देखिए इस तरह से धीमी आंच पर ही फ्राई करें। अगर आप तेज़ आंच पर फ्राई करते हैं तो ऊपर से सुनहरी हो जाएगी पर अंदर से कच्ची रह जाएगी। या तो काफ़ी बार क्या होता है कि हमारा ध्यान नहीं रहता है फ्राई करते टाइम तो मठरी जल भी जाती है। तो धीमी आंच पर ही इसे एकदम क्रिस्पी होने तक, एकदम सुनहरा कलर आने तक इसे आपको फ्राई कर लेना है। तो यहाँ पर इसे मैंने कर लिया। अब इसे निकालते हुए एक मिनट तक ऐसे ही रखेंगे ताकि एक्स्ट्रा का ऑयल निकल जाए और इसे हम इस तरह से किचन टॉवल पर निकाल लेंगे ताकि जो भी ऑयल है वो इसे निकल जाए। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से मठरी निकाल दी है। इसी तरह से हम सारी फ्राई कर लेंगे। तो आपको मैं एक बार फिर से बता देती हूँ कि जो आपका तेल है वो मीडियम गर्म होना चाहिए, एकदम धुएंदार नहीं होना चाहिए। उसके बाद ये मठरी को इस तरह से चलाते हुए धीमी आंच पर ही आपको इसे फ्राई करना है, एकदम क्रिस्पी, एकदम सुनहरा होने तक। तो लीजिए हमने यहाँ पर सारी मठरी बनाकर तैयार कर ली है और इसका स्वाद बहुत ही बढ़िया आता है। और आप इसे एक डब्बे में या एयर टाइट कंटेनर में 15 से 20 दिन तक रख सकते हैं। तो इसे ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट सेक्शन बताइएगा आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। एकदम क्रिस्पी, एकदम मज़ेदार ये है, तो बनाइए और बताइए कि कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।